तो एक बेहद चौंका देने वाली खबर इस वक्त आ, निकल करके आ रही है जैसे कि आ, मोहम्मद शमी ने जो इंटरव्यू दिया है ये खबर ये है कि जब वो आ, आ, उन्होंने क्रिकेट जब शुरू करना था यानी कि उन्होंने ट्रायल से जब जा रहे थे यूपी के लिए वो ट्रायल के लिए निकले थे और उनके भाई थे जब उनके भाई जो सिलेक्टर उस वक्त जो भी रहे हों UPCA के लिए तो बात यह है कि वहाँ पर उनसे जब बात हुई तो बताया तो उन्होंने साफ़ तौर पर मना कर दिया कि आप यूपी के लिए ट्रायल ना दें तो बेहतर होगा, क्योंकि यहाँ पर जो हुनर है उसकी कद्र नहीं की जाती। ये सब सुनकर के वो शौक हो गए, ऐसा खुद मोहम्मद शमी ने बताया है। उनके भाई के साथ ऐसा कहा गया था, क्या है क्या कुछ है, उस वक्त कौन सिलेक्टर थे ये मोहम्मद शमी बता सकते हैं, लेकिन निश्चित इस पर निश्चित तौर पर कुछ थोड़ा सा ज़रूर गर्मा गर्मी होने वाली है कि उत्तर प्रदेश जो क्रिकेट चयन है UPCA है, जो उत्तर प्रदेश का बोर्ड है, वो किस तरीके की पारदर्शिता दर्शाते हैं। मोहम्मद शमी ने इस बात को उजागर किया है कि उत्तर प्रदेश में ऐसा उनके जो उस वक्त सेलेक्टर थे, जो ट्रायल ले रहे थे, उनका कहना था कि यूपी में हो जो अगर टैलेंट है उसकी कदर नहीं की जाती है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आ, मतलब जो ट्रायल होते हैं वो पैसे के आधार पर होते हैं, पर्चियां पहुंचती हैं, इसी बेस पर क्या उत्तर प्रदेश रणजी टीम में चयन होता है। तो वहां से जाकर के फिर मोहम्मद शमी ने जाकर के बंगाल शिफ्ट हुए थे, वहां से आकर के उन्होंने टीम इंडिया तक का सफर तय किया। आज आज सब जानते हैं पूरी दुनिया में उन्होंने अपना जिस तरीके का प्रदर्शन किया है, आज सब कहीं चर्चा हो रही है। तो बात यह है कि क्या उत्तर प्रदेश में यही सिस्टम चलता है? क्या उत्तर प्रदेश क्रिकेट बोर्ड जो है UPCA, यहाँ पर टैलेंट की कद्र नहीं होती? जो ट्रायल होता है क्या वो किसी मंत्री या फिर जो उनके सेटिंग्स वाले होते हैं यहाँ पर पैसा लेन देन किस आधार पर चयन होता है? ये मोहम्मद शमी को निश्चित तौर पर इस पर हो सकता है कुछ सवाल हों और उनके उनको इस बात के जवाब देने पड़ सकते हैं, ऐसा मोहम्मद शमी ने खुद बोला है। हालांकि अगर आप देखें उस वक्त तो मोहम्मद कैफ है, सुरेश रैना और भुवनेश्वर कुमार, प्रवीण कुमार, बहुत सारे क्रिकेटर निकले जो टीम इंडिया तक का भी उन्होंने सफर तय किया है। लेकिन अगर आप देखें इस वक्त तो वाकई में यूपी का जो क्रिकेट है वो बहुत ज़्यादा डाउन चला गया है। और रणजी ट्रॉफी में बात करें तो बहुत बेहतर इस समय टैलेंट नज़र नहीं आ रहा। बहुत आ, बहुत सारा टैलेंट है, लेकिन मोहम्मद शमी की बात बिल्कुल शायद हर किसी की हिम्मत नहीं होती कि इस तरीके से इन चीज़ों को उजागर करे कहे। लेकिन अब आया है तो देखते हैं आगे होता क्या है। आ, क्या शमी से सवाल किए जाएंगे, क्या इस बात में कितनी सच्चाई है, क्या उत्तर प्रदेश में टैलेंट की वाकई में कद्र नहीं होती जो ट्रायल होता है, तो फिर ट्रायल किस आधार पर होता है और फिर क्यों ट्रायल होता क्यों है ओपन इस तरीके से? क्या लोगों का समय और पैसा बर्बाद करने के लिए ट्रायल किया जाता है क्या? ये तो वक्त बताएगा। आ, लेकिन निश्चित तौर पर जो UPCA है उस पर सवाल जरूर खड़े किए हैं मोहम्मद शमी ने, और इस बात की पुष्टि तो शमी ही कर सकते इसमें कितनी सच्चाई है। जिस टीवी न्यूज के को जो इंटरव्यू दिया है उसमें उन्होंने कहा है, बहरहाल कुछ तो इसमें सच्चाई नजर आती है, वरना कोई ये ही नहीं कह देता मोहम्मद शमी जैसा क्रिकेटर इतना बड़ा।
देखते हैं कि होता आगे क्या है। आ, देखते रहिए sports dhamaka.